आज हम मनोविज्ञान विषय की कक्षा 12 के अध्याय 9 मनोवैज्ञानिक कौशलों का विकास के भाग एक का अध्ययन करेंगे। इस भाग में हम मनोवैज्ञानिकों में कौशलों के विकास की आवश्यकता को समझेंगे, सामान्य कौशलों का वर्णन करेंगे, प्रेक्षण कौशलों को समझेंगे और संप्रेषण कौशलों की व्याख्या करेंगे। एक प्रभावी मनोवैज्ञानिक के रूप में विकास करने के लिए कुछ कौशलों की आवश्यकता है। सबसे पहले मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ। एक बार एक अस्पताल में एक प्रशिक्षु मनोवैज्ञानिक जो कि अपने अंतिम वर्ष के प्रायोगिक कार्य हेतु एक मनोरोगी का साक्षात्कार ले रहा था। उसे प्रायोगिक कार्य में असफल हो जाने का भय था। साथ ही साथ इस बात की चिंता भी थी कि परीक्षक उसके द्वारा किए जाने वाले कार्य को देख रहा है और मूल्यांकन कर रहा है। उसे लग रहा था कि उसकी गलती उसके अंक कम कर सकती है। इन सब के चलते वह अपने साक्षात्कार पर ठीक से ध्यान केंद्रित नहीं कर पा रहा था और मरीज से कम आत्मविश्वास के साथ बात कर रहा था। जैसे तैसे साक्षात्कार खत्म हुआ तो मरीज बोला, चिंता मत करो डॉक्टर, आप पास हो जाओगे। जहाँ एक मनोवैज्ञानिक से अपेक्षा की जाती है कि वह अपने सेवार्थी या मरीज को ठीक हो जाने का भरोसा दिलाए, इस कहानी में सेवार्थी खुद मनोवैज्ञानिक को भरोसा दिला रहा है। दरअसल यह कोई कहानी नहीं है, यह एक केस का वर्णन है जो कि नैदानिक मनोविज्ञान की एक प्रसिद्ध पुस्तक से लिया गया है, जिसमें रेखांकित किया गया है कि एक मनोवैज्ञानिक में किन कौशलों का होना आवश्यक है और कैसे इन कौशलों के अभाव में एक हास्यास्पद स्थिति बन सकती है। आप समझ गए होंगे कि एक मनोवैज्ञानिक में कुछ कौशल तो निश्चित रूप से होने ही चाहिए, जैसे कि बातचीत की कुशलता, परिस्थिति का आकलन या समस्या के स्वरूप को समझना, समस्या समाधान करने का कौशल आदि। लेकिन इस तरह की कुशलताएँ तो उन लोगों में भी होती हैं जो मनोवैज्ञानिक नहीं हैं। आपने देखा होगा कि आजकल हमारी दैनिक बोलचाल की भाषा में मनोविज्ञान से संबंधित शब्दावली पर्याप्त मात्रा में उपयोग की जाने लगी है। बुद्धि, अभिप्रेरणा, अभिवृत्ति, तनाव और अवसाद, ये तो इस तरह से इस्तेमाल होते हैं कि कोई भी विशेषज्ञ की तरह टिप्पणी देने लगता है।
टिप्पणी से आगे कुछ लोग मानसिक समस्याओं पर सलाह भी देने लगते हैं और कुछ लोग तो बिना किसी प्रशिक्षण के, बिना किसी अनुभव के अपने आप को मनोवैज्ञानिक भी घोषित कर देते हैं। ऐसे स्वयं घोषित मनोवैज्ञानिक सेवार्थी को भारी नुकसान पहुँचा सकते हैं, उसकी मानसिक उलझन को बढ़ा सकते हैं, उसकी चिंता का विस्तार कर सकते हैं, सेवार्थी के अतार्किक चिंतन को प्रोत्साहित कर सकते हैं, व्यक्तिगत भिन्नता को अनदेखा कर अनावश्यक रूप से तुलना करके दूसरे के जैसा व्यवहार करने के लिए प्रेरित कर सकते हैं। ऐसे में एक सवाल मन में उठ सकता है कि एक वास्तविक मनोवैज्ञानिक और एक छद्म मनोवैज्ञानिक में कैसे अंतर किया जाए। इस सवाल का जवाब जानने के लिए कुछ और सवाल मन में लाने होंगे, जैसे कि उस व्यक्ति ने किस तरह का व्यावसायिक प्रशिक्षण लिया है, उसकी शैक्षणिक पृष्ठभूमि क्या है, उसकी संबद्धता किस संस्था से है, उसका मनोवैज्ञानिक के रूप में सेवा देने का क्या अनुभव है। दरअसल मनोवैज्ञानिक अलग-अलग तरह के क्षेत्रों में कार्य करते हैं। कोई नैदानिक मनोवैज्ञानिक के रूप में मानसिक विकारों के सुधार के लिए कार्य कर रहा है, कोई शिक्षा मनोवैज्ञानिक के रूप में विद्यालय पर्यावरण में कार्य करता है, कुछ मनोवैज्ञानिक औद्योगिक क्षेत्र में भी कार्य करते हैं, जबकि कुछ व्यावसायिक परामर्श के कार्य में संलग्न हैं। क्षेत्र कोई भी हो, यह महत्वपूर्ण है कि मनोवैज्ञानिक अपने क्षेत्र से संबंधित व्यावसायिक कुशलताओं को अर्जित करे। यह आवश्यक है कि अपने क्षेत्र संबंधी मनोवैज्ञानिक उपकरणों का प्रशिक्षण लिया जाए, अपने क्षेत्र संबंधी विधियों और सिद्धांतों में विशेषज्ञता लेना आवश्यक है। कुछ मनोवैज्ञानिक एक शोधकर्ता की तरह भी अपने कौशल को विकसित करते हैं। अमेरिकी मनोवैज्ञानिक संघ के एक कार्यदल ने 1973 में व्यावसायिक मनोवैज्ञानिक हेतु तीन प्रकार के कौशल समुच्चयों की अनुशंसा की। ये कौशल हैं व्यक्तिगत भिन्नताओं का मूल्यांकन करना, व्यवहार परिष्करण करना, बिहेवियर मॉडिफिकेशन के कौशल और परामर्श कौशल। इसके अतिरिक्त मनोवैज्ञानिक हेतु आवश्यक कौशलों को अलग-अलग तरह से अनुशंसित किया गया है। इस अध्याय में आवश्यक कौशलों को तीन भागों में वर्गीकृत किया गया है: सामान्य कौशल, प्रेक्षण कौशल और विशिष्ट कौशल। सबसे पहले बात करते हैं सामान्य कौशलों की। इस श्रेणी के कौशलों की आवश्यकता हर एक क्षेत्र में कार्यरत मनोवैज्ञानिक को होती है।
इस क्षेत्र में बौद्धिक एवं व्यक्तिक कौशलों को सम्मिलित किया गया है। इन कुशलताओं का होना अनिवार्य है। इन कुशलताओं के बिना एक मनोवैज्ञानिक के रूप में सफल होने की कल्पना नहीं की जा सकती। हालाँकि फिर से इस बिंदु पर ध्यान दिलाना चाहूँगा कि ये सामान्य कौशल हैं और इस तरह के कौशल मनोवैज्ञानिक के अतिरिक्त भी अन्य व्यवसायियों में भी होते हैं। चलिए इन कुशलताओं की एक सूची बना लेते हैं। सबसे पहले अंतर्वैयक्तिक कौशल, फिर संज्ञानात्मक कौशल, फिर भावनात्मक कौशल, फिर व्यक्तित्व या अभिवृत्तियाँ, फिर अभिव्यक्ति परक कौशल, फिर परावर्ती कौशल रिफ्लेक्टिव स्किल्स और व्यक्तिक कौशल। इसके साथ साथ विविधताओं के प्रति संवेदनशीलता। अंतर्व्यक्तिक कौशल के अंतर्गत सुनने की योग्यता, दूसरों की संस्कृति, अनुभव, मूल्यों, दृष्टिकोणों, लक्ष्यों, इच्छाओं और भय के प्रति सम्मान तथा अभिरुचि की भावना, प्रतिपुष्टि फीडबैक को ग्रहण करने के प्रति खुलापन आदि सम्मिलित होते हैं। संज्ञानात्मक कौशल में समस्या समाधान की योग्यता, आलोचनात्मक चिंतन और व्यवस्थित तर्क, बौद्धिक जिज्ञासा और नम्यता को सम्मिलित किया गया है। संवेग नियंत्रण और संतुलन, अंतर्वैयक्तिक द्वंद्व के प्रति सहनशीलता, अनिश्चितता और अस्पष्टता के प्रति सहनशीलता की गिनती भावात्मक कौशल में की जाती है। व्यक्तित्व और अभिवृत्ति श्रेणी में दूसरों के प्रति सहायता करने की इच्छा, नए विचारों के प्रति खुलापन, ईमानदारी, अखंडता, मूल्यपरक व्यवहार और व्यक्तिगत साहस जैसे गुणों को सम्मिलित किया जाता है। अभिव्यक्ति परक कौशल में वे कुशलताएँ सम्मिलित होती हैं जिनके माध्यम से अपने विचारों, भावनाओं, सूचनाओं को मौखिक, अमौखिक और लिखित रूप से संप्रेषित किया जाता है। परावर्ती कौशल के अंतर्गत स्वयं की अभिप्रेरणा, अभिवृत्ति और व्यवहार को समझने और परीक्षण करने की योग्यता तथा अपने और दूसरों के व्यवहार के प्रति संवेदनशीलता को शामिल किया गया है। व्यक्तिगत कौशल में व्यक्तिक संगठन, उचित परिधान, स्वास्थ्य, समय प्रबंधन इन विशेषताओं को शामिल किया जाता है। इन कौशलों के साथ साथ एक मनोवैज्ञानिक में विविधताओं के प्रति संवेदनशीलता का होना महत्वपूर्ण है। अपने से भिन्न वातावरण के मध्य काम करते हुए खुद की अभिवृत्ति, खुद के मूल्य और संबंधित क्षमताओं और सीमाओं का ज्ञान होना, भिन्न स्थितियों में व्यक्तिगत और सांस्कृतिक विशेषताओं के स्वरूप और उनके प्रभाव का ज्ञान होना, भिन्न संस्कृति के लोगों का मूल्यांकन करते समय ज़िम्मेदारी भरा आचरण करना और अपने से भिन्न संस्कृति मानकों और विश्वासों के प्रति सम्मान का भाव रखना। चलिए अब हम बात करेंगे प्रेक्षण कौशल की। एक मनोवैज्ञानिक के कौशलों की जब गिनती की जाती है तो प्रेक्षण कौशल को बहुत महत्व दिया जाता है। यह कुशलता अपने आप में तो एक विशिष्ट कौशल है ही, साथ ही साथ और दूसरे कौशल जैसे कि संप्रेषण या मनोवैज्ञानिक परीक्षण की कुशलताओं में भी प्रेक्षण कौशल की आवश्यकता होती है। कई बार इस तरह की परिस्थितियाँ होती हैं कि साक्षात्कार करना या फिर मनोवैज्ञानिक परीक्षण करना संभव नहीं होता है। इन परिस्थितियों में प्रेक्षण एक मज़बूत विकल्प के रूप में उपस्थित है। कल्पना करके देखें, आपको जेल में कैदियों के व्यवहार का अध्ययन करना है। सुरक्षा कारणों से आपको आमने सामने का साक्षात्कार करने या फिर कोई परीक्षण करने की अनुमति नहीं है। तब दूर बैठकर उनके व्यवहार का अवलोकन करना एकमात्र विकल्प है और यह भी कम नहीं है। अवलोकन मात्र से ही आप व्यक्तित्व के कई पहलुओं को समझ सकते हैं। दो व्यक्ति के बीच अंतःक्रिया के स्तर को समझ सकते हैं। पिछले अध्याय में हमने जाना था कि दो व्यक्तियों के बीच की दूरी के आधार पर हम उनके बीच के संबंध की प्रगाढ़ता का अंदाज़ा लगा सकते हैं। नैदानिक मनोवैज्ञानिक को कई बार मनोरोग का निदान प्रेक्षण से ही करना होता है। मनोवैज्ञानिक किसी भी क्षेत्र में कार्यरत हों, वे लगातार सुनने, ध्यान देने और प्रेक्षण के कार्य में संलग्न रहते हैं। वे अपनी ज्ञानेंद्रियों से अपने सेवार्थी और उसके वातावरण के बारे में सजग रहते हुए सूचना एकत्रित करते हैं। कक्षा 12 की पाठ्यपुस्तक में तो मनोवैज्ञानिक को एक उपकरण के रूप में वर्णित किया है, एक ऐसा उपकरण जो अपने वातावरण की सभी सूचनाओं को अवशोषित कर लेता है। मनोवैज्ञानिक को अपने परिवेश में घटनाएँ और व्यक्ति दोनों का व्यापक प्रेक्षण करना होता है, जैसे कि भौतिक वातावरण कैसा है, जनांकीय विशेषताएँ जैसे कि लिंग या फिर उम्र या फिर लंबाई, साथ ही साथ दूसरों से व्यवहार करने का तरीका, दूसरों से संबंध रखने के प्रारूप, दूसरों की उपस्थिति में व्यवहार का स्वरूप, साथ ही साथ प्रेक्षण का अभिलेख भी तैयार करना होता है। प्रेक्षण करते समय मनोवैज्ञानिक को ध्यान रखना होगा कि प्रेक्षण धैर्यपूर्वक किया जाए, भौतिक परिवेश को सावधानी के साथ देखें और घटना और व्यक्ति के बारे में क्या, कौन, कैसे, कहाँ और कब को समझने का प्रयास करें। लोगों की प्रतिक्रियाओं, संवेगों और अभिप्रेरणाओं के प्रति जागरूक रहें। यदि आवश्यक हो और उत्तर प्राप्त करना संभव हो तो प्रेक्षण के दौरान प्रश्न कर सकते हैं। स्वयं की उपस्थिति के बारे में भी सूचना देना उचित होगा। एक आशावादी जिज्ञासा के साथ प्रेक्षण करें। प्रेक्षण के दौरान नैतिक मानकों का ध्यान रखें। लोगों की निजता, उनकी प्राइवेसी के मानकों का पालन करें। प्राप्त सूचना को गोपनीय रखें। प्रेक्षण के दो प्रमुख उपागम हैं, प्रकृतिवादी प्रेक्षण और सहभागी प्रेक्षण। आपको याद होगा, कक्षा 11 में आपने प्रेक्षण के प्रकारों को समझा है। प्रकृतिवादी प्रेक्षण में स्थितियाँ जिस रूप में हैं, उन्हें वैसे ही प्रेक्षित किया जाता है। प्रेक्षणकर्ता की ओर से किसी भी प्रकार का हस्तक्षेप नहीं किया जाता। जबकि सहभागी प्रेक्षण में प्रेक्षणकर्ता समूची प्रक्रिया में एक सक्रिय सदस्य के रूप में सम्मिलित होता है। प्रेक्षण के कुछ लाभ हैं, कुछ हानियाँ हैं। सबसे पहला लाभ तो यह है कि प्राकृतिक और स्वाभाविक स्थिति में व्यवहार का अध्ययन करने का हमें अवसर मिलता है। दूसरा लाभ यह है कि प्रेक्षण हेतु चयनित स्थिति में रह रहे लोगों को या फिर बाहरी व्यक्तियों को आप प्रेक्षण हेतु प्रशिक्षित कर सकते हैं। लेकिन प्रेक्षणकर्ता के पूर्वाग्रह के कारण से संभव है कि वस्तुनिष्ठ अभिलेखन ना किया जाए। प्रेक्षणकर्ता कुछ क्रियाकलाप को छोड़ भी सकता है। प्रेक्षक की उपस्थिति से भी व्यवहार प्रभावित हो सकता है। चलिए अब हम बात करेंगे विशिष्ट कौशलों की। विशिष्ट कौशलों में सर्वप्रथम संप्रेषण कौशल को समझेंगे। संप्रेषण एक प्रक्रिया है जो चेतन स्तर पर या फिर अचेतन स्तर पर हो सकती है। यह अभिप्राय के साथ भी हो सकती है, साभिप्राय भी है और बिना अभिप्राय के भी संभव है। इसमें भावनाओं को, विचारों को वाचिक और अवाचिक संदेश के रूप में अभिव्यक्त किया जाता है और साथ ही साथ ग्रहण भी किया जाता है। संप्रेषण अंतराव्यक्तिक भी हो सकता है, व्यक्ति का अपने से संप्रेषण हो सकता है। संप्रेषण अंतर्व्यक्तिक हो सकता है, एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से संप्रेषण करता है, और संप्रेषण सार्वजनिक भी हो सकता है, जिसमें एक बड़े समूह के साथ संप्रेषण किया जाता है। संप्रेषण के घटक पर हम बात करते हैं। क्योंकि मनोवैज्ञानिक अपनी बातचीत के माध्यम से अपने सेवार्थी की समस्या का हल करने का प्रयास करते हैं, इसलिए यह बहुत जरूरी है कि एक मनोवैज्ञानिक को संप्रेषण के स्वरूप, संप्रेषण की विभिन्न पहलुओं का व्यापक ज्ञान होना ही चाहिए। दरअसल हमारे पास शब्दों और व्यवहारों का भंडार होता है और हम उनमें से कुछ शब्द चुनकर संप्रेषण में इस्तेमाल करते हैं।
चुने गए शब्द ऐसे होते हैं जिनके बारे में हमें भरोसा होता है कि वे अभिव्यक्ति के लिए सबसे अधिक उपयुक्त हैं। इस तरह से हम देखें तो संप्रेषण चयनात्मक होता है। हम शब्दों का, वाक्यों का चुनाव करके और फिर संप्रेषित करते हैं। संप्रेषण के समय हम कूट संकेतन भी करते हैं, एनकोडिंग भी करते हैं और संदेश को ग्रहण करने वाला व्यक्ति संदेश का विसंकेतन डिकोड करता है। जब हम कोई विचार लेते हैं, उसे अर्थ प्रदान करते हैं और उसे संदेश के रूप में बदल देते हैं। इस प्रक्रिया को कूट संकेतन कहा जाता है। कूट संकेतन कर उसे संप्रेषण सरणी या संप्रेषण पथ पर डाल दिया जाता है और वह संदेश ग्रहण करने वाले व्यक्ति तक पहुँचता है। एक बिल्कुल सरल से उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए मुझे एक सुई चुभ जाती है। मुझे उस सुई की चुभन कितनी हुई यह आसपास के लोगों को कैसे पता चलेगा? दरअसल सुई चुभते ही एक आह की ध्वनि के साथ मेरे चेहरे पे पीड़ा के भाव आ जाते हैं। ये ध्वनि और चेहरे के भाव मेरे दर्द का संकेत हैं। मेरे आसपास के लोगों को इन संकेतों को वो डिकोड करके मेरे दर्द को समझ पाते हैं और इस तरह से अपने को अभिव्यक्त करने के लिए और दूसरों की अभिव्यक्ति समझने के लिए हम अनगिनत संकेतों का उपयोग करते हैं। हर बार कूट संकेतन और विसंकेतन इतना आसान नहीं होता। हम ध्वनियों, शब्दों, वाक्यों के साथ-साथ चेहरे के भाव, आवाज़ की तीव्रता, इशारों और शरीर की मुद्रा आदि के मिश्रण के साथ जटिल संकेत का इस्तेमाल करते हैं। कोई भी संप्रेषण तभी सही ढंग से प्रभावी हो सकता है जबकि कूट संकेतन सटीक तरीके से दिया जाए और कूट संकेत ठीक तरह से समझा जाए। अर्थात संदेश देने वाला प्रेषक और ग्रहण करने वाला व्यक्ति, इन दोनों के बीच में आपसी समझ होनी चाहिए। कोई भी संप्रेषण तभी सही ढंग से प्रभावी हो सकता है जबकि कूट संकेतन सटीक तरीके से दिया जाए और कूट संकेत ठीक तरह से समझा जाए। अर्थात संदेश देने वाले और संदेश ग्रहण करने वाले दोनों की आपसी समझ पर यह निर्भर करता है कि संप्रेषण प्रभावी होगा या नहीं। आगे हम संप्रेषण के महत्वपूर्ण हिस्सों पर बात करेंगे, जैसे कि वाचन, स्पीकिंग, श्रवण, लिसनिंग, अभिग्रहण, रिसेप्शन, अवधान या ध्यान, अटेंशन, पुनर्वाक्य विन्यास, पैराफ्रेजिंग, अर्थ आरोपण, असाइनमेंट ऑफ मीनिंग और शरीर भाषा, बॉडी लैंग्वेज। साथ ही साथ संप्रेषण और संस्कृति पर भी हम बात करेंगे।
प्रत्येक घटक का अपना महत्व है, लेकिन ध्यान देने वाली बात है कि प्रेषक और संग्राहक की आपसी समझ प्रत्येक घटक को प्रभावित करती है। मान लें कि एक व्यक्ति बड़े ही सौम्य भाव से बढ़िया तर्क के साथ मुझे कुछ समझा रहा है, लेकिन मुझे उसकी बात तब तक समझ नहीं आने वाली जब तक कि मैं सामने वाले व्यक्ति की बातों का विसंकेतन नहीं कर पाता। यदि मैं उस व्यक्ति की बातों को और उन बातों में संलग्न संकेतों को डिकोड नहीं कर पाता तो तय मानिए मेरे लिए उन अच्छी बातों का कोई मतलब नहीं है। एक मनोवैज्ञानिक के रूप में आपको अपने सेवार्थी की समझ का आकलन करना होगा। चलिए संप्रेषण के इन घटकों की बात करते हैं। वाचन या बोलना संप्रेषण का एक महत्वपूर्ण घटक है। बोलने में हम जो भाषा इस्तेमाल करते हैं उसमें प्रतीकों का उपयोग किया जाता है और प्रतीक में अर्थ जुड़े होते हैं। अतः शब्दों का उपयोग स्पष्टता और शुद्धता के साथ किया जाना चाहिए। संप्रेषण किसी न किसी संदर्भ में घटित होता है, अतः बोलते समय संदर्भ का ध्यान भी रखना होता है। अगला घटक है श्रवण। श्रवण को अक्सर एक निष्क्रिय क्रिया मान लिया जाता है। ध्यान रखने वाली बात है कि श्रवण एक सक्रिय प्रक्रिया है जिसमें लगातार ध्यान देना, धैर्य रखना, अनिर्णय के साथ रहना, सूचना का विश्लेषण करना, ऐसी प्रक्रियाएँ साथ-साथ चलती रहती हैं। इसी तरह श्रवण के संदर्भ में एक तथ्य यह भी है कि सुनने तथा श्रवण में, हियरिंग और लिसनिंग में लोग अंतर नहीं करते, हालाँकि इनमें अंतर है। सुनना एक जैविक प्रक्रिया है, जबकि श्रवण में ध्यान देना और अर्थ देना भी शामिल होता है। हम प्रयास कर अपने श्रवण कौशलों में सुधार कर सकते हैं। श्रवण में पहले सूचना का अभिग्रहण होता है, सूचना रिसीव होती है, उसके बाद सूचनाओं पर ध्यान दिया जाता है जिसे हम अवधान कहते हैं। प्राप्त सूचना में हम अर्थ का आरोपण करते हैं। संप्रेषण में कई बार सुनी गई बात का पुनर्वाक्य विन्यास करने की आवश्यकता होती है। अध्ययनों में यह पाया गया है कि श्रवण में संस्कृति की भी भूमिका होती है। जैसे कि उदाहरण से समझें, बौद्ध दर्शन में मनोयोग का संप्रत्यय है, अर्थात जो भी सुनो या जो भी देखो उसे पूरे ध्यान से सुनो, पूरे ध्यान से देखो।
संप्रेषण में शरीर भाषा का भी उपयोग होता है। हम शब्दों के अतिरिक्त अपने बैठने, खड़े होने या आवाज़ में उतार चढ़ाव, इनमें परिवर्तन कर अपनी बात को जाने या अनजाने में संप्रेषित करते हैं। अतः शरीर की भाषा के प्रति भी जागरूक रहने की आवश्यकता है। यहाँ पर हम इस भाग का समापन करेंगे। इस भाग में हमने मनोवैज्ञानिकों के लिए आवश्यक सामान्य कुशलताओं की चर्चा की और विशिष्ट कुशलताओं के अंतर्गत प्रेक्षण कुशलता की बात की और साथ ही साथ प्रेक्षण के बारे में हमने जाना समझा। धन्यवाद।